जो विदान सभा है अब राजनानगाउं विदान सभा पर विशलेशन करेंगे कि राजनानगाउं जो होट सीट है इस वक्त के लिए अगर हम बात करें जो पतंप चरण के मद्दान होने हैं 20 सीटों पर वहां अगर राजनानगाउं की बात करें सबसे होट सीट है पुरू परत्यासी होने का लगभग तमगा लग रहा है राजनान गाउं से और तीन बार की लगातार बात करें तो बीजेपी वहां से जीती है मैं छोट असा संशेप में भी बताना चाहूंगा राजनान गाउं सीट लगभग जीला भी है और 2018 में कुल 52 प्रतिशत वोट यहां पर र क्वांतो उसे हराया था राजनान गाउं सीट की बात करतो सिस इस राजनान गाउं सीट में संसधिक शेतर संतोस पांडे भारती जंता पाराटि से वहां पर अभी लोकसभ sayam राज और रहें और यहां पर अगर बात करतें तो सात जानदबाउन सीट पर होगा क्या कांगरिस लगातार पांच वरसों से बहतर काम किया यहां पर और कहीं न कहीं पर विश्वास जता है गिरिश देवांगन पर जो उनके खिलाब रमन सिंग के खड़े हुए हैं तो कैसे देखते हैं क्या होगा चुनावी समीकरन क्या वाइद भी है क्योंकि पहले चरण में अगर दो भागों में हम बाटें तो बस्तर का इलाका अलग और दूसरा जो राजनान गाउं से लगा हुआ इलाका आठ सीटों का है उसमें आठ सीटों में सबसे मतपूर सीट राजनान गाउं ही है पिछली बार भी कांग्रेस ने इसको लेक गया था इसा मेसेज दिया था इस बार भी कांग्रेस ने प्रयोक किया ग्रीज देवांगान जो कि मुख्यमंत्री भूपेज बगहल के बाल सखा है उनके साथ कॉलेज की पढ़ाई किये उनके साथ जब अध्यक्स थे तो महामंत्री रहे और 18 में सरकार लाने में मुख्यम का गड़ बन गया है राजनान गाउं और इसलिए पिछली बार बड़ी लहर होने के बावजूद करुना सुकला को मैदान में उतारने के बावजूद आजू-बाजू की सभी सीटें कांग्रेस जीत गई लेकिन राजनान गाउं नहीं जीत पाई क्योंकि मुख्यमंत्री जो रवन सिंग थे उनका चहरा उतना दागदार नहीं हुआ वो अपने छेतर में अपनी साख बचाने में काम्याब रहे थे अपने गाउं में वहार गये कवरधा में ठाटापूर में भी उनको बहत नहीं मिली थी भाजपा को वहां अपने प्रत्यासी के इस्तिती बहुत उन्हों 50-60,000 वोट से वो हार गये थे लेकिन यहां पर वो अपनी स्थिती बचाने में काम्याब रहे 15-17,000 वोट की लीट के साथ जीते थे डक्टर अमन सिंग इसलिए उन्हें घेरने के लिए यहां ग्रीज देवांगन को उतारा गया कहा जा रहा है कि देवांगन बस्त जबाव राजनान गाँ में पड़ता था जो महराज से आने वाले वहां थे वो कम हुआ है लेकिन अभी विकास के काम वहां होने हैं वस्तियों और वाडो का विकास होना है वो काम नहीं हो पाया तो उसे मुद्दा बनाने की जरूर कांग्रेस कोसिस करेगी लेकिन दिल्च झाल झाल